नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से BHARAT SAMACHAR के इस खास कार्यक्रम में, जिसमें हम प्रदेश की और सरकार की पर्दे की पीछे की खबरों को लेकर आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस बार का POWER CENTRE. लखनऊ से जिले के अफसरों को नारा दिया जाता है कि वो आम जनमानस के साथ बेहतरी से पेश आएं, उनके साथ सहानुभूति बरतें, उनकी तकलीफें दूर करें। सरकार के इन संदेशों को जिलों में जाकर अफसर भूल जाते हैं और ऐसा ही एक वाकया भदोही जिले में देखने को मिला है, जहां दिव्यांगों को सर्टिफिकेट पाने के लिए कई-कई मंजिलों पर सीढ़ियों से चलना पड़ा। जिनके दोनों पैर नहीं थे वो भी दूसरी मंजिल पर सर्टिफिकेट बनवाने के लिए किसी तरह से गए। ये अपने आप में दर्शाता है कि अफसर संवेदनहीन होते जा रहे हैं। वो दूसरी मंजिल पर कैंप लगाते हैं, खुद तो आरामदायक कुर्सियों पर बैठते हैं और दिव्यांग जिनके किसी के पैर नहीं है, किसी के हाथ नहीं है, वो सीढ़ी पर लेट लेट कर चल कर आते हैं और किसी का ध्यान इस ओर नहीं जाता है। वैसे भदोही जिला अस्पताल में ग्राउंड फ्लोर पर बहुत सारे कमरे खाली थे जहां पर यह कैंप लगाया जा सकता था, लेकिन अफसरों ने अमानवीयता का परिचय दिया और जो तरीका अपनाया वह निश्चित ही विकलांगों को कष्ट देने वाला था, दिव्यांगों को। तो ये जो सर्टिफिकेट के नाम पर दिव्यांगों का उत्पीड़न किया गया और उनकी बेबसी का कहा जाए नाजायज फायदा उठाया गया, उनको लाचार किया गया, मजबूर किया गया। इसका जब सोशल मीडिया पर और टीवी पर ये चीज़ें आती हैं तो अधिकारी दौड़ते हैं अस्पताल की ओर, वो कार्रवाई की बात कहते हैं, लेकिन डीएम आरेखा अखौरी के निर्देश के बावजूद कार्रवाई क्या हुई ये अभी तक क्लियरिटी नहीं आई है। हम जिस समाज में रहते हैं वहाँ जो शारीरिक रूप से कमज़ोर हैं, दिव्यांग हैं, उनके प्रति सबसे ज़्यादा हमारी जिम्मेदारी है, सहानुभूति है। और इस तरह के कैंप लगाते समय ये पहले से ध्यान देना चाहिए था। जिला अस्पताल के सीएमएस, सीएमओ और डॉक्टरों पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई। हालांकि सरकार की इस कैंप से जगहसाई बहुत हुई और जो सरकार के अधिकारी हैं इस पूरे मामले को लीपने पोतने में लगे रहे। हमारे यहाँ जो कानून की देवी है उनकी आंख पर काली पट्टी बंधी हुई आपने देखा होगा, लेकिन जिस तरह से अफसरों की आंख पर काली पट्टी से भी ज़्यादा मोटा पट्टा पड़ गया है और वो भी भ्रष्टाचार का और संवेदनहीनता का, ये अपने आप में समाज के उस दिव्यांग तकलीफ तबके को बेहद तकलीफ देने वाला रहा है। UTTAR PRADESH में बहुत सारी प्रतिभाएं हैं जो दबी हुई हैं, जो लोगों के सामने उनकी नज़रों में नहीं आ पाती हैं। तमाम सारे गुदड़ी के लाल ऐसे हैं जो इसी माटी से पैदा हुए और गुमनामी में ही उनका अंत हो गया। आज हम चर्चा कर रहे हैं लखनऊ की एक ऐसी ही प्रतिभा अनिल मिश्रा के नाम की। अनिल मिश्रा कैसरबाग में एक पान की गुमटी चलाते हैं, लेकिन खास बात यह है कि अनिल मिश्रा रंगमंच के एक बहुत बड़े कलाकार हैं। पिछले 30 सालों से वह रंगमंच पर अभिनय कर रहे हैं। अभी तक उन्होंने 14 नाटक खुद लिखे हैं और उनकी किताब चौराहे पर नुक्कड़ भी प्रकाशित हुई है। लेकिन जो व्यक्ति हाशिए पर रहने वाले लोगों की नाटक के जरिए आवाज़ उठाता है, वह पान बेचकर, गुटखा बेचकर अपना जीवन यापन और गुजारा कर रहा है। लोग अनिल मिश्रा को गुरुजी कहते हैं, लेकिन गुरुजी दयनीय हालत में रह रहे हैं। उन्नीस सौ छियासी से वो रंगमंच से जुड़े हैं। इसी लखनऊ के गोमती नगर में वो रहते हैं। उनके पास रंगमंच की डिग्री भी है। नाटक के जरिए गरीबों का दर्द बताते हैं। लेकिन अनिल मिश्रा तमाम सारे काम करने के बावजूद भी गुमनाम हैं। द पैरट्स नाम की एक फिल्म आई थी जिसमें उन्होंने गांधी का रोल भी किया है। रंगमंच को जीवन देते देते उनका जीवन कब बेरंग हो गया ये वो खुद नहीं समझ पाए। शादी विवाह हुआ नहीं और जीवन में पैसे की जो ज़रूरत होती है जिससे जीवन खाना पीना चल सके, उसके लिए उन्होंने एक दुकान छोटी सी खोल रखी है। 30 साल के बाद सरकार ने अब उनको अकादमी अवार्ड देने के लिए ऐलान किया है। उनको अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। संगीत नाटक अकेडमी की ओर से यह सम्मान दिया जाता है। इस सम्मान के ऐलान के बाद अनिल मिश्रा अब लोगों की निगाह में आए हैं। खुद शादी नहीं की है, लेकिन घर परिवार है जिसकी थोड़ी बहुत जिम्मेदारी भी उठानी पड़ती है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि गुदड़ी का यह लाल गुमनामी के अंधेरे में जी रहा है, मुफलिसी के दौर से गुजर रहा है। कहीं कोई मदद करने वाला आर्थिक रूप से कोई मिला नहीं या सामने नहीं आता। हमारे समाज में ऐसे बहुत सारे लोग हैं भी।
लेकिन अनिल मिश्रा मनोबल से, इच्छा शक्ति से मजबूत हैं। वो किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते हैं। जो समाज की पीड़ा है उसको वो रंगमंच पर उतारते हैं और हिम्मत के साथ। POWER CENTRE के माध्यम से अनिल मिश्रा को हम समाज के सामने ला रहे हैं। लोग यह जान सकें कि हमारे समाज की कई सारी ऐसी प्रतिभाएं इसी तरह से पान की गुमटियों पर दम तोड़ देती हैं और गुमनामी के अंधेरे में समाप्त हो जाती हैं, लोग उनके बारे में जान नहीं पाते हैं। ज़रूरत है ऐसी प्रतिभाओं को पहचान देने की, सम्मान देने की। और सरकार अगर सम्मान दे तो स्वाभाविक है कि उनका मनोबल भी बढ़ेगा और उनके जीवन में जो आर्थिक बदहाली का दौर है वो भी समाप्त होगा। बहरहाल इस खबर के माध्यम से हम उम्मीद करें कि सरकार अकादमी पुरस्कार ही नहीं, कई और नए नकद पुरस्कारों से अनिल मिश्रा को सम्मानित करेगी, जिससे वो अपने जीवन की इस मिशन को आने वाली पीढ़ियों को लगातार सौंपते रहेंगे। UP की ब्यूरोक्रेसी में हम तमाम सारी चीज़ों पर चर्चा करते रहते हैं। कई बार अफसरों के भ्रष्टाचार से जुड़े हुए मामले आते हैं, कुछ अफसरों की कार्यशैली निराली होती है, कुछ अफसरों की लव स्टोरी ऐसी होती है, कुछ दिनों तक चलने के बाद फिर वो टूट जाती है, कुछ इस प्रेम कहानी को लगातार आगे बढ़ाते रहते हैं और जीवन को सुखद रास्ते पर ले जाते हैं। आज इस POWER CENTRE में ऐसी ही एक लव स्टोरी की चर्चा करेंगे जो बेहद सफल है और संतुष्ट है। UP के 2010 बैच के IAS अफसर हैं योगेश कुमार और संदीप कौर। पिछले दिनों वैलेंटाइन डे गुजरा है, तो स्वाभाविक है कि ये जोड़ी पूरी उत्साह के साथ इस दिवस को मनाती है। योगेश कुमार और संदीप कौर की जो प्रेम कहानी है वो सफलतापूर्वक चल रही है। जीवन में विवाह के बाद भी परिवार के साथ, बच्चों के साथ उनकी नौकरी और उनका जीवन बेहतर ढंग से चल रहा है। योगेश कुमार सहारनपुर के रहने वाले हैं, साधारण परिवार से हैं। संदीप कौर भी पंजाब की रहने वाली हैं और बेहद गरीब परिवार से आती हैं। इस प्रेम कहानी की शुरुआत मसूरी में ट्रेनिंग एकेडमी से होती है। संदीप कौर IAS पास करके आई थी। पिता के पास इतना पैसा नहीं था कि वो उनको उच्च शिक्षा दिलाते, इसके लिए उनको बैंक से लोन लेकर बेटी को पढ़ाना पड़ा। पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज से वो सिविल इंजीनियरिंग भी किए हुए हैं। जब मसूरी में ट्रेनिंग के लिए ये अफसर इकट्ठा हुए तो वहाँ पर योगेश संदीप कौर को प्रेम करने लगे।
हालांकि जब उन्होंने इसका इजहार किया तो संदीप ने उनका प्रेम ठुकरा दिया पहली ही नज़र में, क्योंकि वो पंजाब की रहने वाली थी और पिता और परिवार की इच्छा के अनुरूप वो अपना विवाह किसी सिख से करना चाहती थी। लेकिन देखिए, ईश्वर को जो मंजूर होता है होता वही है। इधर योगेश ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी, लगे रहे और नतीजा यह है कि दूसरी बार भी जब उन्होंने प्रपोज किया तो फिर उनको निराशा मिली, लेकिन हिम्मत नहीं हारी। गजब का बंदा है और अपनी मेहनत से IAS बनकर अपनी इच्छा शक्ति और लगन से वही उन्होंने इस प्रेम को पाने के लिए भी दिखाया। मसूरी में ट्रेनिंग के दौरान ही एक ऐसा वाकया हुआ जिसके चलते योगेश और संदीप कौर दोनों करीब आए और ये निकटता मोहब्बत में बदल गई और फिर शादी में। संदीप कौर का ट्रेनिंग के दौरान पैर में फ्रैक्चर हो गया, घर से दूर अकेली थी और इसी दौरान योगेश ने उनकी बेहतर ढंग से देखभाल की। ये देखभाल धीरे धीरे निकटता में बदल गई और प्रेम परवान चढ़ने लगा। हालांकि जब ट्रेनिंग खत्म हुई तो दोनों को अपना अपना स्टेट कैडर अलॉट हो गया, लेकिन संदीप कौर अब अपने स्टेट में ज्वाइन नहीं करना चाहती थी, यानी कि पंजाब जो उनको कैडर मिला था IAS में, अब उनका मन UP में लगने लगा था। वो दिल दे बैठी थी UP के योगेश को। खैर, भारत सरकार की ऐसी व्यवस्था है कि जब पति पत्नी दोनों अलग अलग कैडर में हो तो उन्हें एक कैडर आराम से मिल जाता है। तो योगेश से शादी करने के बाद संदीप कौर UTTAR PRADESH के कैडर में आ गई और यहीं पर मर्ज हो गई। पति पत्नी दोनों इस समय UTTAR PRADESH में IAS अधिकारी हैं। योगेश कुमार इस समय एडिशनल कमिश्नर मनरेगा और आरडी हैं, रूरल डेवलपमेंट, और संदीप कौर इस समय एपीसी शाखा में विशेष सचिव हैं। संदीप कौर जालौन की डीएम रह चुकी हैं और जबकि योगेश बांदा और अमेठी में जिलाधिकारी के रूप में काम कर चुके हैं। इस लव स्टोरी की सफलता दोनों का एक दूसरे पर भरोसा और अटूट प्यार है। बच्चों के साथ उनका जीवन हंसी खुशी गुजर रहा है। यह जोड़ी उदाहरण है तमाम ऐसे अफसरों के लिए जो कैडर मर्ज होने के बाद कुछ दिनों बाद अलग हो जाते हैं या दो चार साल शादी चलने के बाद फिर टूट जाती है। बहरहाल संदीप कौर और योगेश को भविष्य के लिए बेहद शुभकामनाएं हैं कि वो अपने प्यार भरे जीवन को ऐसे ही आगे बढ़ाते रहें और UTTAR PRADESH की तन और मन से सेवा करते रहें। UP की ब्यूरोक्रेसी में इन दिनों एक चर्चा काफ़ी अहम है।
मामला डायरेक्ट और प्रमोटेड IAS अफसरों से जुड़ा है। प्रमोशन से पीसीएस से IAS बनने वाले करीब एक सौ बहत्तर अफसर UTTAR PRADESH में होते हैं, लेकिन जब डीएम बनने की बारी आती है तो डायरेक्ट अफसर IAS प्रमोटेड अफसरों को दबा देते हैं। अगर UTTAR PRADESH के ताज़ा हालात पर नज़र डालें तो जो 75 जिले हैं उसमें से मात्र 19 जिले ऐसे हैं जहां पर प्रमोटेड IAS अफसर ही डीएम हैं। बाकी 56 जिलों में डायरेक्ट सेवा के IAS अफसर डीएम हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि जो पीसीएस से IAS बनते हैं उनकी नौकरी ज़्यादा नहीं होती है। लगभग अगर कहा जाए तो जो सेवा का अंतिम समय होता है उसमें वो IAS बनते हैं, 5 से 8 साल के करीब उनको मिलता है। और उनके जीवन की सबसे बड़ी अभिलाषा भी यही होती है कि वो एक दिन डीएम बने। लेकिन जब ऐसा मौका आता है तो कहीं ना कहीं वो ब्यूरोक्रेसी में भेदभाव का शिकार हो जाते हैं। जिला अधिकारी के साथ साथ प्रदेश के जो आधा 18 मंडल हैं उनमें भी मात्र 3 मंडलों में ही प्रमोटेड IAS अधिकारी कमिश्नर हैं और वो मंडल भी ऐसे हैं चित्रकूट, मिर्जापुर और मुरादाबाद। अगर इस तरह के भेदभाव ब्यूरोक्रेसी में होते हैं तो दबी जुबान बहुत सारी चर्चाएं होती हैं। चित्रकूट, सीतापुर, फर्रुखाबाद, बांदा, गोंडा, सहारनपुर, उन्नाव, लखीमपुर, मुरादाबाद, शाहजहांपुर, अलीगढ़, गाजियाबाद, इन सब महत्वपूर्ण जिलों के डीएम प्रमोटेड हैं। लेकिन जब ये सेवा का डिवाइडेशन हुआ तो डायरेक्ट और प्रमोटेड कैडर को 1/3 का हिस्सेदार बताया गया, यानी कि 33% प्रमोटेड रहेंगे और बाकी में डायरेक्ट अफसर नियुक्त किए जाएंगे। हालांकि ये सरकारों की इच्छा पर नियुक्त करता है, लेकिन इस भेदभाव से जो अधिकारी डीएम नहीं बन पाते, एक तो वो कुंठित हो जाते हैं, दूसरा नात बात और रिश्तेदारी में भी बड़ी बेइज्जती का सामना करना पड़ता है, क्योंकि बच्चे भी ये जानना और सुनना चाहते हैं और रिश्तेदार कि पिताजी या फलाने रिश्तेदार उस जिले में डीएम रहे हैं। लेकिन राज्य सेवा के अफसर जो 30-30 साल, 35-35 साल सरकार को और स्टेट को सेवा देते हैं, जब डीएम बनने की नौबत आती है तो सरकार उनको नज़रअंदाज कर देती है। ये व्यवस्था कहीं ना कहीं अफसरों मनोबल उनका गिराती है कि इतनी मेहनत करके भी क्या मिला। और यही हाल UTTAR PRADESH में पुलिस विभाग में भी है। UP में 23 जिले मात्र ऐसे हैं जहां पर स्टेट कैडर से प्रमोट हुए आईपीएस अधिकारी एसपी हैं। बाकी में सब जगह पर एसपी डायरेक्ट सेवा के करीब 52 जिलों में हैं।
तो UP की ब्यूरोक्रेसी का ये जो काला पक्ष है, या कहा जाए जो भेदभाव का ये जो पक्ष है, ये अफसरों को उनकी पूरी ऊर्जा के साथ, उनके पूरे मनोबल के साथ काम नहीं करने देता। जैसे जैसे समय गुजरता जाता है, अधिकारी पोस्टिंग नहीं पाता तो वो निराश होता जाता है। सरकार को ये देखना चाहिए कि अफसरों का मनोबल कैसे ऊंचा बना रहे। मौके सबको मिलने चाहिए, ये ना हो कि कोई आदमी अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किए बिना ही इस सेवा से विदा हो जाए, क्योंकि कौन आदमी कितना भ्रष्ट है, कितना ईमानदार है, जब आप उसे जिले में काम करने का मौका देते हैं तभी ये बात सामने आती है। तो हम उम्मीद करें कि सरकार इस बार स्टेट कैडर के अफसरों की ओर भी ध्यान देगी, आईपीएस में भी, IAS में भी, और जिन लोगों की सेवा कम बची है उनको भी जिले में डीएमएसपी के रूप में काम करने का मौका मिलेगा। UP में सरकार किसी की हो, लेकिन उस पर जातिवाद के आरोप लगते रहते हैं। मायावती की सरकार थी तो दलितों को बढ़ावा देने का आरोप थे, अखिलेश यादव की सरकार थी तो यादवों को बढ़ावा देने का आरोप। अब योगी राज में विपक्ष ठाकुर अफसरों को बढ़ावा देने का आरोप लगाता है सरकार पर। हालांकि पिछले दिनों जो सात एडीजी लेवल के जो तबादले हुए, उसमें यह बात साबित हो गई कि सरकार ने कई ठाकुर अफसरों को संट कर दिया, कई ठाकुर अफसरों का नुकसान हुआ और ठाकुर अफसरों को न तो पक्षपात का लाभ मिला और न सजातीय होने का। हम शुरुआत करते हैं कानपुर के एडीजी जेएन सिंह के तबादले से। जय नारायण सिंह कानपुर में तेरह महीने से एडीजी थे। इससे पहले वह मुख्यमंत्री के गृह जनपद में भी एडीजी रहकर आए थे। जय नारायण सिंह UTTAR PRADESH में सुलखान सिंह परंपरा के ईमानदार आईपीएस अफसरों में गिने जाते हैं। सुलखान सिंह के सेवा से रिटायर होने के बाद जेएन सिंह के नाम पर लोग आज भी कसम खा सकते हैं उनकी ईमानदारी की। लेकिन सरकार ने उनको पहले पीटीसी मुरादाबाद और फिर पुलिस ट्रेनिंग अकादमी में एडीजी बनाकर भेज दिया। दूसरा मामला है जो सरकार के ऊपर ठाकुरों के आरोप लगते थे संरक्षण देने के, वो बीके सिंह जो एडीजी पीएससी हैं, उनको पीएससी से हटाकर अब खाली उनके पास एडीजी सुरक्षा का चार्ज रह गया। यह दोनों अफसर उन्नीस सौ चौरानवे बैच के आईपीएस अफसर हैं।
ठाकुर होने के नाते जिन्हें इनाम मिलना चाहिए था, उनको सजा मिली, संट हो गए, किनारे कर दिए गए। तीसरा नाम अजय आनंद का है, जो आगरा में एडीजी जोन थे। चाहती सरकार तो उनको लखनऊ का एडीजी जोन बना सकती थी, उनको चाहती तो कहीं पर पुलिस कमिश्नर बना सकती थी, लेकिन उनको भी जिले से हटाकर अब साइट पोस्टिंग पीएससी में भेजा गया। ये सारे ऐसे नाम हैं जो योगी सरकार पर ठाकुरवाद करने का विपक्ष आरोप लगाता है। जयनारायण सिंह मुख्यमंत्री के जिले में रह के रहे और उनको मुख्यमंत्री उनकी ईमानदारी से अच्छी तरह से परिचित हैं। कानपुर में जो बिकरू कांड हुआ और जिस तरह से पुलिस के साथ अपराधियों के इनकाउंटर हुए और जय वाजपेयी के मामले में जो जयनारायण सिंह ने सख्ती दिखाई और पूरे जोन में जिस तरह से अपराधियों पर वह कहर बनकर टूटे, उसका जो इनाम मिलना चाहिए था उसके बदले में उनको महत्वहीन पद पर भेजा गया। तो जो लोग ये आरोप लगाते हैं कि सरकार ठाकुरों के साथ पक्षपात कर रही है, वो उनका यह आरोप खारिज होता है। दो अधिकारी जो केंद्र से लौटे थे उनको महत्वपूर्ण जगहों पर पोस्टिंग दी गई, अखिल कुमार और भानु भास्कर। इसके अलावा राजीव कृष्णा को एडीजी आगरा जोन बनाया गया। सरकार की तबादला नीति को लेकर, कार्यशैली को लेकर जो विपक्षी दल या जो भी राजनीतिक लोग उनकी आलोचना करते हैं, वो इन तबादलों से समझ सकते हैं कि सरकार ने ठाकुरों की तैनाती के मामले में इस बार कोई भेदभाव नहीं किया है। बहरहाल सीएम योगी ने अपनी कार्यशैली से लगातार ये संदेश दिया है कि वह अफसरों के साथ और आम जनमानस के साथ जातिवाद और भेदभाव करने के बजाय उनको मेरिट पर काम देते हैं। ये जरूर है कि कुछ ईमानदार लोग सजा कई बार पा जाते हैं, चाहे वो जयनारायण सिंह हो या बीके सिंह हो या अजय आनंद हो, लेकिन जिनका काम बोलता है उनको आज नहीं तो कल सरकार को फिर से लाना पड़ेगा। सरकार के पास ईमानदार अफसरों का वैसे भी बहुत टोटा रहता है। कुल मिलाकर सरकार को इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि जो अफसर ईमानदार हैं उनका मनोबल टूटने न पाए, उनका हौसला बना रहे और उनका सम्मान भी बढ़ता रहे।
UP में पुलिसिंग सिस्टम को दुरुस्त रखने के लिए, खास तौर से भ्रष्टाचार खत्म करने के लिए कुछ चीज़ें और कुछ अफसर अपरिहार्य हो जाते हैं, आवश्यक हो जाते हैं और ये उन्हीं में से कुछ नाम हैं। बहरहाल इस बार के POWER CENTRE में इतना ही। अगले सप्ताह आपसे फिर कुछ चटपटी और रोचक खबरों के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।